हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका। मैं पूर्णिमा आपके अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करती हूँ गाइस। और आज मैं लेके आई हूँ आप लोग के लिए नारियल के लड्डू। मेरा बड़ा खाने का मन कर रहा था तो मैंने कहा क्यों ना नारियल के लड्डू बनाऊँ, तो बना ही रही थी तो मैंने कहा आप लोग के साथ भी शेयर कर देती हूँ कि कैसे बनता है। तो आइए देखते कैसे बनता है। ये मैंने लिया है आधा किलो बुरादा, नारियल का बुरादा मिल जाता है आपको शॉप पे, आराम से मिल जाएगा, वहाँ से लेके आइए। और नारियल का बुरादा मैंने कढ़ाई में हल्का सा दो चम्मच मैंने डाला है घी, सॉरी घी का क्लिप नहीं ले पाई हूँ, बट मैंने दो चम्मच घी डाला है और उसमें मैंने इसे ड्राई करने के लिए थोड़ा सा मतलब भूनने के लिए डाल दिया है। थोड़ा सा हल्का सा मतलब भून लेंगे इसको, गोले के बुरादे को। और उसके बाद जब भुन जाएगा अच्छे से तो इसी स्टेज पे हम डाल देंगे मिल्क। मिल्क जो हमें डालना है वो मैंने पहले से ही बॉयल करके रख रखा था, तो इसी स्टेज पे हम बॉयल डाल देंगे। तो मैंने जो बुरादा लिया है वो चार बड़ी कटोरी से है, जिस कटोरी से मैं मिल्क डाल रही हूँ, और उसी कटोरी से मैंने दो कटोरी मिल्क डाला है मैंने बुरादे के अंदर, और एक कटोरी, डेढ़ कटोरी के करीब डाला है मैंने शक्कर। जो शुगर डालना है वो मैंने पीस लिया था मिक्सी में, तो मैंने पीस के डाला था। और उसके बाद इसे अच्छे से चलाना है, जैसे एब्जॉर्ब हो जाएगा नारियल की बुरा बुरादे में अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाए। तो ये देखिए अब इस स्टेज पे हम डाल देंगे इसमें एक कटोरी, वन फोर्थ कटोरी मिल्क पाउडर। जो मिल्क पाउडर डालेंगे उसके बाद मिल्क पाउडर इसलिए डालेंगे ताकि टेस्ट अच्छा आए, थोड़ा सा खोए की तरह स्वाद आ जाता है नारियल के लड्डू में। तो ये मैंने थोड़ा सा देखिए डाल दिया है और इसे अच्छे से चला लेंगे। और जब कढ़ाई छोड़ देगा, चारों तरफ से बैटर जो है कढ़ाई छोड़ देगा। आप नॉन स्टिकी कढ़ाई यूज़ कर सकते हैं, मैंने तो बस ऐसे ही मतलब ले लिया है। और इसके बाद इसमें बनाया है, जब कढ़ाई छोड़ दिया हम गैस का फ्लेम देखिए इस स्टेज पे ऑफ़ कर देंगे। और उसके बाद अब हम इसमें नीचे उतार के इसको हल्का ठंडा करके, और ये मैंने थोड़ा सा बुरादा अलग से लिया है, और ठंडा करने के बाद इसको गोल करेंगे, थोड़ा सा हाथ पे देसी घी लगा लेंगे और इसको प्रेस करते हुए अब लड्डू बनाना है। आपको जितना बड़ा लड्डू बनाना है आप उतना बड़ा बना सकते हैं। मैंने इसी साइज़ का बनाया है सारा। तो आराम से इसको बनाते हुए और उसमें डिप करते हुए हम रखते हुए चले जाएंगे। और ये लड्डू बने हुए हैं, तैयार हैं। आप लोग एक बार बना के खा के देखिएगा, बहुत टेस्टी बनते हैं सच में, और बहुत टेस्टी लगते हैं। घर पे बने हुए चीज़ तो वैसे ही अच्छे होते हैं, बाहर से अच्छा तो आप घर में बना के खाइए। और कैसा बना है बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सब्सक्राइब करना नहीं भूलें जो भी मेरे चैनल पे न्यू आते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर। Thanks for watching guys, bye bye, take care.